दोस्तों, क्या ChatGPT के आने से हम लोग FREE में एप्लीकेशन बना पाएँगे? जैसे बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग आपके मन में ऐसे सवाल आता होगा ना, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन भी है और आज आपको मैं इस वीडियो में इसका बहुत बेस्ट आंसर दूँगा। प्लस आपको मैं ये बताऊँगा कि ChatGPT डेवलपर्स के लिए कितना फायदेमंद है, ठीक है। और अगर आप टेक्निकल हो, अगर आपको प्रोग्रामिंग का बेसिक भी आता है तो यस आप एक बहुत अच्छा एप्लीकेशन डेवलप कर पाओगे ChatGPT की मदद से, ठीक है। लेकिन देखो क्या है ना, पहले पूरी बात को समझो। सबसे पहला क्वेश्चन तो ये है, आपको पहले मैं बता दूँ कि ChatGPT है क्या। ChatGPT मतलब गूगल की तरह ही है, गूगल की तरह आप नहीं बोल सकते, एक्चुअली गूगल तो एक सर्च इंजन है, एक चैट बॉट है, एक एआई सिस्टम है जहाँ पे आप कोई भी सवाल पूछते हो उससे तो वो बहुत सही तरीके से जवाब देता है और हर बार कुछ नया जवाब देता है। तो एक पूरा एआई बेस्ड वेबसाइट, आप अभी फिलहाल तो वेबसाइट ही है, पूरा सिस्टम अलग, अभी पूरा सर्वर पे आया भी नहीं है वो, अभी बहुत बेस्ट काम कर रहा है लोगों के लिए। मतलब अगर आप कोई भी सवाल पूछते हो तो आपका जो क्वेश्चन है उसके हिसाब से वो आंसर भी देता है, और जो उसने आंसर दिया है नेक्स्ट टाइम आप क्या क्वेश्चन पूछ रहे हो उस हिसाब से वो मतलब हर बार चेंज करके आंसर देता है, वो हर बार कुछ ना कुछ सीखता रहता है। मतलब आप जब चैट कर रहे हो वो उस टाइम भी वो सीखता ही रहता है कि ये नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ सकते हैं, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछेंगे, उस हिसाब से वो आंसर भी बहुत बढ़िया बना के देता है। तो एक बहुत आप लोग जाके देख भी सकते हो, अगर आप गूगल पे सर्च करोगे ChatGPT के बारे में तो आपको दिख जाएगा। खैर इस वीडियो में ChatGPT के बारे में नहीं बताने वाला, मैं बस आपको ये बताने वाला हूँ कि ChatGPT प्रोग्रामर्स के लिए क्या बेनिफिशियल है या नहीं। देखो क्या है ना, ChatGPT पे अगर आप किसी, जैसे मान के चलो मुझे एक लेआउट चाहिए, लेआउट डिजाइन चाहिए लॉगिन स्क्रीन का, अगर वो मैं टाइप करता हूँ तो मुझे पूरा कंप्लीट लेआउट डिजाइन मिल जाता है, लेआउट की कोडिंग मतलब मिल जाती है, जो हमने लॉगिन स्क्रीन पे जो हमें बटन्स चाहिए, जो हमें टेक्स्ट फील्ड चाहिए, उसकी पूरी पूरी जो कोडिंग है वो मुझे मिल जाएगी। पर अगर मैं बेसिक भी नहीं जानता हूँ, अगर मैं चैट जी, ChatGPT को बस जानता हूँ पर मैं कोडिंग का बेसिक नहीं जानता हूँ, तो वो कोडिंग मेरे किसी काम की नहीं है, ठीक है। अगर मैं प्रोग्रामिंग का बेसिक जानता हूँ, जैसे मुझे फ्लटर आता है, फ्लटर का मैं बेसिक अगर जानता हूँ तो ChatGPT मेरे लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल हो सकता है। वैसे इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि क्या आप FREE में एप्लीकेशन बना पाओगे ChatGPT से। अगर आप अभी वहाँ जाके कुछ टाइप करोगे कि मेरे लिए ये ऐप बना दो तो वो नहीं बना के देगा, है ना। आपको उसके लिए पहले प्रोग्रामिंग आनी चाहिए, तो ChatGPT से आप FREE में ऐप नहीं बना पाओगे। आपको उसके लिए बेसिक प्रोग्रामिंग अगर आती है फ्लटर की या बैकएंड के लिए जो भी आप यूज करने वाले हो, उसकी अगर बेसिक अगर आपको प्रोग्रामिंग आती है, आपको पता है कि आ, कौन सी फाइल किस लिए यूज होती है, एपीआई कैसे कॉल होता है, है ना, स्क्रीन्स कैसे बनाते हैं, अगर ये सारी चीजें आपको आती है बेसिक, मतलब मान लीजिए थर्टी टू फोर्टी परसेंट अगर आपको आता है तो आपके लिए ChatGPT हेल्पफुल है। और हाँ, तब वहां पे आप बड़े-बड़े एप्लीकेशंस भी बना सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट। वहां पे भी तो चार्ज नहीं है, बट हो सकता है इन फ्यूचर रहेगा। तो इस तरीके से ChatGPT आपके लिए फायदेमंद रहेगा। डेवलपर्स के लिए तो बहुत ज्यादा फायदेमंद है। डेवलपर्स, हम जैसे डेवलपर्स के लिए इसलिए फायदेमंद है, कभी-कभी होता है हमारे, हमारे साथ ऐसा होता है ना, कभी कहीं हम स्टक हो जाते हैं एरर्स वगैरह में या किसी चीज में हम स्टक हो जाते हैं, तो उसके लिए हमें गूगल पे सर्च करना पड़ता है। और कोडिंग ऐसी फील्ड है ना यार, यहाँ पे अगर आप एक बार स्टक हो गए ना, दो दो तीन तीन दिन तक दिमाग खराब रहता है कि यार ये एरर सॉल्व नहीं हो रहा। अगर वो सॉल्व नहीं हो रहा है तो, अगर तो वो सॉल्व हो जाता है तो ऐसा लगता है कि बहुत बड़ा गोल मतलब हमने अचीव कर लिया, क्योंकि एरर सॉल्व होने के बाद बहुत एक अलग ही हैप्पीनेस होती है, वो बस कोडर से समझ पाते हैं कि कैसी हैप्पीनेस होती है। अगर कोई बग्स जो बहुत देर से सॉल्व नहीं हो रहा है और वो अगर सॉल्व हो जाए तो बहुत मजा आता है। खैर ChatGPT से पे मतलब ChatGPT पे हमको ये फायदा जरूर मिल जाएगा।
मिल भी रहा है कि अगर हम कहीं स्टक होते हैं, हमें आ, कोई एरर आ जाता है, अगर वही एरर हम वहाँ पे टाइप करते हैं तो कुछ अच्छे सॉल्यूशंस वो दे देता है। पूरा प्रॉपर वो सॉल्व करके तो नहीं देता, पर कुछ अच्छे सॉल्यूशंस ChatGPT से हमें मिल जाते हैं, ठीक है। वैसे अगर आप लोग बिल्कुल भी अवेयर नहीं हो, हालांकि मुझे पता है आप लोग आजकल इतना चर्चा चल रहा है ChatGPT का, तो आप लोग अवेयर होंगे, आप लोग एक बार जरूर से यूज करके देखो और एक बार आप कोशिश करके देखो कि कुछ स्क्रीन्स उस पर बनाओ और वो स्क्रीन्स आपके काम आ सके, लाइक uh, जैसे लेआउट हो गया या फिर एक नॉर्मल बेसिक वीडियो स्टेटस का एप्लीकेशन अगर आपको बनाना भी है, अगर आप बहुत ही बेसिक जानते हो तो पहले तो स्क्रीन्स की सारी कोडिंग ले लो, फिर उनको मिक्स कर लो, उसके बाद में उसको फायरबेस पर अगर स्टोर करना चाहते हो सारा डेटा तो फायरबेस की कुछ कोडिंग करा के अगर आपको बेसिक आता है तो उसको इंप्लीमेंट करके बिल्ड करके देखो, डेफिनेटली चलेगा। अगर आप लोग की रिक्वेस्ट आई मुझे कमेंट में तो मैं ये लाइव करके दिखाऊंगा कि किसको कितनी बेसिक आनी चाहिए कि वो ChatGPT की हेल्प से अपना एक अच्छा एप्लीकेशन बना सकता है। अगर आपकी रिक्वेस्ट आई कमेंट में तो मैं जरूर ये लाइव करके दिखाऊंगा आपके सामने मेरे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। और अगर आपको ये समझ में आ गया कि ChatGPT से आप FREE में ऐप नहीं बना सकते हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।